भारत को अंग्रेजों की गुलामियों से मुक्त कराने वाले काकोरी कांड के नायक पंडित राम प्रसाद बिस्मिल की 19 दिसंबर को शहादत दिवस है। पंडित राम प्रसाद बिस्मिल को 19 दिसंबर 1927 को gorakhpur जेल में ही फांसी दी गई थी। ये जो प्रतिमा लगी हुई है, ये पंडित राम प्रसाद बिस्मिल की gorakhpur के मंडली कारागार में लगी हुई है। शहीदों के लिए, क्रांतिकारियों के लिए जहां यह स्थान प्रेरणा का स्रोत है, वहीं पर जो देशभक्ति से जुड़े हुए लोग हैं, आज के नौजवान हैं, युवा पिछली पीढ़ी के लोग हैं, उनको यह शहादत की भूमि बरबस ही याद आती है। लेकिन कहीं न कहीं लोगों के मन में इस बात के लिए वेदना थी, कष्ट था कि पंडित राम प्रसाद बिस्मिल का यह ऐतिहासिक स्थल उन तक पहुंच नहीं पाते, उनको देख नहीं पाते। लेकिन इस ऐतिहासिक स्थल के स्वरूप को संवारने में मंडली कारागार से इसे पूरी तरह से अलग एक अस्थायी रूप से स्थापित करने में gorakhpur के जिस युवा ने, जिस पुरोधा ने काम किया, उसका नाम ब्रजेश मणि त्रिपाठी है।
हम लोग कई वर्षों से यहाँ पर उनको श्रद्धांजलि देने के लिए आते थे, लेकिन दो तीन वर्ष पहले बिस्मिल जी को पूरी तरह से और जो उनका बलिदान स्थल है उसको देखने के लिए बंद कर दिया गया, जेल की सुरक्षा का हवाला देकर। ये बात मेरे दिमाग में कौधी कि जिस देश की आज़ादी कराने के लिए पंडित राम प्रसाद बिस्मिल, अशफाक उल्ला खां, ठाकुर रोशन सिंह और राजेंद्र नाथ लाहिड़ी के नेतृत्व में कई क्रांतिकारियों ने काकोरी कांड को अंजाम दिया था, ऐसे निडर और प्रखर देशभक्त का gorakhpur जेल में बंद कर देना, आज़ाद देश में बिस्मिल को कैद कर देना, ये बिल्कुल उस आज़ादी का अपमान था। इस नाते ये बात सामाजिक संगठनों को लेकर और साहित्यिक वर्ग से जुड़े कुछ आचार्य प्रोफेसर के साथ मंत्रणा करने के बाद सूबे के मुख्यमंत्री पूज्य योगी आदित्यनाथ जी महाराज, उनके संज्ञान में विषय डाला गया और उन्होंने इस राष्ट्रभक्त की जो अलख है, जो बिस्मिल ने जलाई थी, उनके व्यक्तित्व कृतित्व से वो परिचित थे। उन्होंने इस बात को संज्ञान में लिया और तत्काल प्रभाव से प्रदेश सरकार ने, अ, ये निर्णय लिया कि बिस्मिल जी को आज़ाद भारत में कैद नहीं रखा जाएगा, बलिदान स्थल को लेकर आम जनता के लिए खोला जाएगा। और इतना ही नहीं, एक करोड़ अट्ठासी लाख बारह हजार रुपये देकर प्रदेश सरकार ने इस क्रांतिकारी स्थल, बलिदान स्थल को जो जीर्ण शीर्ण अवस्था में था उसका सुंदरीकरण कराकर देश के लिए, प्रदेश के लिए सौंपा।
पहले उस शहीद राम प्रसाद बिस्मिल जी का कोई दर्शन नहीं कर पाता था। लेकिन ब्रजेश राम त्रिपाठी ने संघर्ष करके गुरु कृपा संस्थान के बैनर तले राम प्रसाद बिस्मिल को आज शहीद स्थली पे माथा टेकने के लिए gorakhpur की जनमानस को मजबूर किया और राम प्रसाद बिस्मिल जी उस जे, जेल से बाहर निकले और उनका एक अच्छा स्मारक बन करके तैयार हुआ है।
ये तो बहुत पहले हो जाना चाहिए था। यह चेतना इतनी देर से आई, इसके लिए व्यवस्था या किसी को दोषी नहीं किया जाता है, लेकिन देर से ही जो सम्मान मिला वह वास्तव में राष्ट्रभक्तों के लिए, राष्ट्रप्रेमियों के लिए बहुत सुखद स्थिति का समाचार देने वाला था।
मुकेश पांडे, ETV Bharat, gorakhpur.